बोर्ड मेंबर ने कैंडिडेट से फर्स्ट क्वेश्चन पूछा, आप सिर्फ दो का प्रयोग करते हुए तेईस को कैसे लिख सकते हैं? दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया बाईस प्लस दो भाग दो हो गया तेईस। एग्जामिनर ने उम्मीदवार से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा, साल में एक बार लेकिन हफ्ते में दो बार आता है, बताओ क्या? कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया अक्षर ई, साल में एक बार लेकिन हफ्ते में दो बार आता है। एग्जामिनर ने उम्मीदवार से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा, एक आदमी को दो आदमी कौन बना सकता है? दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत बार इंटरव्यू में पूछा गया है, इसलिए गाइस ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उम्मीदवार ने बहुत ही सूझबूझ से इसका आंसर दिया आईना, एक आदमी को दो आदमी बना सकता है। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा, ऐसी कौन सी चीज़ है जिसकी आंखें होती है लेकिन देख नहीं सकता है? दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये भी। कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया गुड़िया, जिसकी आंखें होती है लेकिन वो देख नहीं सकती। बोर्ड मेंबर ने कैंडिडेट से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा, दुनिया में सबसे बड़ी आंख किसकी है? दोस्तों अगर आपको इसका आंसर आता है तो कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया कोलोसल स्क्वीड। नाम से मशहूर इस समुद्री जीव की आंखें दुनिया की सबसे बड़ी आंखों में शामिल है। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा, ऐसी कौन सी चीज़ है जो दिन में सोती है रात में रोती है? कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया मोमबत्ती। मोमबत्ती है जो दिन में सोती है और रात में रोती है। एग्जामिनर ने नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा, वह कौन है जो हमेशा पीटने के लिए ही बना है? दोस्तों ये भी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया डोल। डोल जो हमेशा पीटने के लिए ही बना है। एग्जामिनर ने नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा, दुनिया की सबसे सुंदर आंख किसकी है? कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया ऐश की आंखें दुनिया की सबसे खूबसूरत आंखों में गिनी जाती है। बोर्ड मेंबर ने कैंडिडेट से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा, ऐसा कौन सा रूम है जिसमें कोई खिड़की नहीं है? कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया मशरूम। मशरूम ऐसा रूम है जिसमें कोई भी खिड़की नहीं है। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा, लड़कियों की ऐसी कौन सी चीज़ है जो सिर्फ रात में ही दिखाई देती है? दोस्तों ये भी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, अगर आपको इसका आंसर आता है तो कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा।
कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया परछाई, जो कि सिर्फ रात में ही दिखाई देती है। बोर्ड मेंबर ने कैंडिडेट से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा, वह क्या है जो लिखने और पढ़ने के काम आती है? दोस्तों ये क्वेश्चन भी इंटरव्यू में बहुत बार पूछा गया है, इसलिए अगर आपको इसका आंसर आता है तो कमेंट सेक्शन में एक बार जरूर लिख देना। कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया चश्मा, जो कि लिखने और पढ़ने के काम आता है। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा, लड़कियों का कौन सा अंग रगड़ने पे लाल हो जाता है? दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, अगर आपको इसका आंसर आता है तो कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन जो बोर्ड मेंबर है वो कैंडिडेट से जानबूझकर पूछते हैं ताकि उनको पता चल सके कि कैंडिडेट इसके बारे में क्या सोचते हैं। कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया गाल, जो कि लड़कियों की रगड़ने पे लाल हो जाती हैं। दोस्तों कमेंट सेक्शन में बताना कि आपने इसका आंसर क्या सोचा था और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।